दोस्तों, आज मैं अपनी किचन में बना रही हूँ सुबह का नाश्ता और इसके लिए मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को मैं दो भागों में काट लूँगी और बहुत ही बढ़िया सा बनके तैयार होता है। ये पनीर के पराठे बना रही हूँ मैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, तो ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। हस्बैंड कह रहे हैं जल्दी से बना लें क्योंकि लेट हो रहे हैं ऑफिस के लिए। तो हम सबसे पहले पनीर को ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो पनीर को हाथों से तोड़ सकते हैं, लेकिन ग्रेट करने से बहुत बढ़िया सा फ्लेवर सा आता है इसमें और पराठे बिल्कुल भी नहीं फटते हैं, बहुत आराम से बनते हैं। इसके लिए मैंने एक शिमला मिर्च को लच्छे में काट लिया है। शिमला मिर्च ज़रूर डालिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है शिमला मिर्च से पनीर के पराठे। और एक बड़े साइज़ की प्याज को मैंने बहुत छोटा छोटा चॉप किया है। दो हरी मिर्च को भी चॉप करके डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे ऊपर से धनिया, हरी धनिया पत्ती और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। आप कम खाते तो कम ही डालिएगा क्योंकि हरी मिर्च भी डाली है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और गरम मसाला डाल देंगे इसमें। और अब सबसे अच्छा फ्लेवर इसका आता है पनीर के पराठे का, थोड़ा सा हम अजवाइन को क्रश करके डालेंगे और चाट मसाला डालेंगे इसमें और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं। मुंह में पानी आ रहा है ना। तो दोस्तों आप वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं, बताते भी नहीं है कैसी लगी आपको वीडियो। इतना तो आप बता ही सकते हैं, इसमें तो कुछ नहीं जाता है। बहुत मेहनत लगती है कुकिंग की वीडियो बनाने में, तो देखते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको वीडियो। तो मैं फटाफट से चाय भी तैयार कर ली है मैंने। तो चलिए, आटा मैंने गूँथ लिया नमक डाल के। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, आटा सभी को गूँथना आता है इसलिए मैंने आटा गूँथते नहीं दिखाया है। तो आटा गूँथ लिया है। पहली लोई मैंने गुरु महाराज जी की निकाल के रख दी है, आटे के ऊपर लगा देते हैं हमारे यहाँ पर। और एक बड़ी सी लोई ले लेंगे और इसे चारों तरफ से अच्छे से आटा लगा के गोल कर लेंगे। ये तो भैया लोई तो तैयार हो गई है, तो अब इसे हम फटाफट से बेलेंगे। पहले लेकिन मैं इस पर आधा चम्मच देसी घी लगाया है मैंने इस पर, इसे और हेल्दी बनाने के लिए बहुत टेस्टी लगता है इसमें देसी घी। और एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें ये फीलिंग रख लेंगे। बिल्कुल भी नहीं फटते हैं पराठे और बिल्कुल एकदम परफेक्टली बन के तैयार होंगे। इस तरीके से बंद कीजिएगा। और लोई को थोड़ा सा हमें मोटा ही लेना होता है ना। आजकल सब्जियां अच्छी नहीं लग रही हैं, सीजन जा रहा है, गर्मी मतलब विंटर आने वाले हैं, तो इस वजह से सब्जियों का ना टेस्ट चला गया है। और वो कई बार सब्जी एक ही प्लांट से बार बार कटती है तो उसका टेस्ट नहीं आता है सब्जी का। तो कुछ भी पनीर के पराठे हो, सोयाबीन के पराठे हो तो बना के तैयार कीजिए। इस तरीके से हम इसे दोबारा से घी लगा के फोल्ड करेंगे और इसे हम स्क्वायर यानी चकोर शेप में बेलेंगे पराठे को बढ़िया से। तो सब्जियों का टेस्ट नहीं आता है तो चटनी बनाइए या मतलब हेल्दी खाना है कुछ भी, और सात्विक खाना होता है तो हेल्दी खाइए एकदम बढ़िया बना के इसी तरीके से। अब पराठा अच्छे से बेल गया तो मैं पराठे को सेक लेती हूँ।
और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप कोई भी बना सकते हैं, जो ऑफिस जेंट्स लोग हैं वो भी बना सकते हैं आराम से इस पराठे को। तो दूसरा पराठा भी मैं फटाफट से तैयार कर रही हूँ, क्योंकि लेट हो रहे हैं हस्बैंड, तो फटाफट से बनाओ भाई। तो अब तवे पर अच्छे से मैंने पराठे को डाल दिया है, तो इस पर हम घी लगा लेंगे चारों तरफ से। तवे पर पहले से ही थोड़ा थोड़ा घी साइड से डाल दो ना तो बहुत क्रिस्पी और पराठा देखने में बहुत सुंदर लगता है और क्रिस्पी बनके तैयार होता है। तो इस तरीके से पराठे को दोनों तरफ से मैंने तेल लगा लिया और देखिए कितना अच्छा सा, मैं थोड़ा सा इसे खोल के दिखाया मैंने अभी आपको, कितना बढ़िया सा पराठा बना है। एकदम ये खुल जाती है इसकी लेयर, और देखने में भी और खाने में भी एकदम क्रिस्पी बना रही हूँ मैं इसे पराठे को। देखिए कितने अच्छे से सारी फीलिंग पूरे पराठे पर फैली है, ये नहीं सिर्फ के बीच बीच में पराठे के फीलिंग है और साइडों से आटा खाली है, ऐसा नहीं है। पूरी तरह से पूरे पराठे में इस तरीके से फीलिंग लग आती है। इस तरीके से बनाएंगे तो आप। अब मैं चाय को भी डाल लेती हूँ फटाफट से, क्योंकि वो चाय के साथ ही खाना पसंद करते हैं। आप चाहें तो दही के साथ भी खा सकते हैं, चाय और अचार के साथ वो पराठा खाएंगे और उनका तो फेवरेट ही है। खैर रात के डिनर में भी उन्हें बहुत अच्छा लगता है ये चाय के साथ पराठा। तो चलिए उन्हें देती हूँ, परोस देते हैं पराठा और खा के बताएंगे वो कैसा लगा उन्हें। फटाफट से खा के बताओ भाई कैसा लगा पराठा। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो देखनी अच्छी लगती है तो।